असलाम अलेकूम दोस्तों आज एक नई वीडियो के साथ हाजर हूँ इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे साथ एक लिर्की है क्रिस्टीना है ये फिलिपीन से है आज इसको मैं उर्दू सखाने की कोशिश करूँगा तो इसको मैं पहले सखाता हूँ एसलाम एलेकूम इसको ये पहले ही पता है I will teach you today Urdu, okay? So what you want to learn today? I want to learn about counting, but I need to learn workout Which one? All come? Accounting Accounting? One Two Okay, Ek Ek One Ek एक गड़े हुआज और दो तीन चार चार पात छे छे छात आट गो नौ दस क्या हाल है क्या हाल है में हूँ है थेक है थेक है आलहमदुलिल्लाह Okay, Alhamdulillah. ऐहितक है, Alhamdulillah. Yeah. Did I pronounce it? Yeah, ठीक है. No, ठीक है means I am good. Okay, Alhamdulillah, thanks. Alhamdulillah. So, this one is enough, right? Okay. So, this one is enough right? This one is enough for today. So, after you can memorize. What are you? How are you? ठीक है ? ठीक है ? अल्हम्दुलिल्ला ठीक है ठीक है रिष्ट रिष्ट एक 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 दो तीन चार पांट छे साथ आठ नव दस आउ नव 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 यह नहीं, नहीं, नहीं can you teach me in your language also something like क्या हाल है, how are you in Tagalog in your language कमस्तका क्या हाल है, how are you and what about ठीक है ठीक है मभूती मभूती और पूतिपो इसका मतलब है क्या हाल है इनकी language में होगा कमस्तका और ठीक है होगा मभूती पो चलें, इसके साथ हमने भी एक दो लफज याद कर लिये एक दो इनकी मेरे हाल से मुश्कल ही होगी और इस बाट यह और 1,2,3 in your language इस इस दलवा ततलो आपत रिमा आनि पीतो वालो शम शम संप यह तो बहुत मुश्किल है यह मुझे तो याद नहीं होगी मैं लिख लेता हूँ और उसके बाद मैं याद करने की कोशिश करता हूं तो मैं पहले यह याद कर लेता हूँ और यह भी याद कर लेती है तो फिर अगली वीडियो में इसे और कुछ सीकने की कोशिश करेंगे तो चले सभी है ठीक है उसकत के लिए अपना हिया रखें Allah Hafiz Assalamualaikum Malaykum Assalamualaikum Assalamualaikum I wait, wait, wait Assalamualaikum Assalamualaikum How are you? What is your name? क्या हाल है अल्हम्दूलिल्ह अल्हम्दूलिल्ह